नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जैक बोर्ड मैट्रिक और इंटर की परीक्षा होली के बाद। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक द्वारा ली जाने वाली मैट्रिक इंटर की परीक्षा 2023 मार्च में होगी। होली के बाद तीसरे सप्ताह में परीक्षा शुरू हो सकती है, जबकि प्रतियोगिता परीक्षा 20 फरवरी के बाद शुरू हो सकती है। प्रैक्टिकल के साथ आंतरिक मूल्यांकन की प्रक्रिया भी फरवरी में पूरी कर ली जाएगी। दोनों परीक्षा एक ही टर्म में होगी। बता दें, परीक्षा का प्रोग्राम जनवरी में जारी किया जाएगा। वहीं मैट्रिक इंटर की कॉपियों का मूल्यांकन अप्रैल में शुरू होगा, जबकि मई के अंतिम सप्ताह से 10 जून के बीच रिजल्ट जारी होने की संभावना है। जैक द्वारा परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी गई है। परीक्षा केंद्र निर्धारण की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। जिला स्तर से परीक्षा केंद्र निर्धारण की प्रक्रिया पूरी कर रिपोर्ट जैक को भेज दी गई है। बता दें, मैट्रिक इंटर परीक्षा 2023 का मॉडल सेट प्रश्न पत्र तैयार कर लिया गया है। जेसीईआरटी द्वारा मॉडल प्रश्न पत्र जैक को भेज दिया गया है। Jharkhand में नहीं रुक रही गौ तस्करी, इकतीस मवेशी जब्त। Jharkhand में गायों की तस्करी का मामला सुर्खियों में है। एक ओर जहां अलग अलग जिलों से गौ तस्करी की खबरें सामने आती है, वहीं विपक्ष तस्करों पर उचित कार्रवाई नहीं करने को लेकर सरकार पर हमलावर है। इन विवादों के बीच साहिबगंज जिले के बोरियो प्रखंड से मवेशियों की तस्करी का मामला सामने आया है। मिली जानकारी के मुताबिक बोरियो थाना क्षेत्र के चसगावा के पास स्थित दमगी से पुलिस ने इकतीस मवेशियों को जब्त किया है। इन मवेशियों को तस्कर पैदल ही हाँकते हुए रात के अंधेरे में ले जा रहा था। बता दें, इस संबंध में थाना प्रभारी जगन्नाथ पान ने बताया है कि गुप्त सूचना के आधार पर एएसआई करुण कुमार राय की अगुवाई में एक टीम का गठन किया गया। Jharkhand में पाँच जिलों के छोड़ अपराध नियंत्रण में पिछड़ी। Jharkhand के 24 जिलों में से उन्नीस जिले की पुलिस गंभीर अपराध नियंत्रण में पिछड़ गई है, जबकि गढ़वा, रामगढ़, देवघर, पाकुड़ और चतरा जिले के पुलिस इसमें सबसे माहिर साबित हुई है। इसमें भी रामगढ़ और गढ़वा जिले की सफलता नौ फीसदी के करीब है। इसकी पुष्टि पुलिस मुख्यालय के द्वारा सभी जिलों में वर्ष 2020 जनवरी से लेकर अगस्त 2022 तक गंभीर अपराधों को लेकर तैयार किए गए आंकड़े से होती है। गंभीर अपराध में हत्या, डकैती, लूट, गृह भेदन, फिरौती के लिए अपहरण और रेप की घटनाएं शामिल है। वहीं दूसरी ओर अन्य राज्य के उन्नीस जिलों में विभिन्न आपराधिक घटनाएं बढ़ी हुई है। रामगढ़ विधायक ममता को कल सुनाई जा सकती है सजा। Jharkhand के रामगढ़ जिला की कांग्रेस विधायक ममता देवी की सजा पर सोमवार को सुनवाई टल गई है। एक वकील के निधन की वजह से हजारीबाग व्यवहार न्यायालय स्थित एमपी एमएलए कोर्ट में सोमवार को सुनवाई नहीं हुई। फलस्वरूप रामगढ़ की कांग्रेस विधायक ममता देवी की सजा का ऐलान भी नहीं हो सका। अब मंगलवार 13 दिसंबर को ममता देवी समेत तेरह लोगों को सजा सुनाई जा सकती है।
बिजली संकट से नाराज विधायक ग्रिड तोड़ने की दी चेतावनी। अपने क्षेत्र में कम बिजली आपूर्ति से परेशान जामताड़ा के कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने चेतावनी दी है कि वह ग्रिड तोड़ देंगे और विभाग के कार्यालय का कामकाज बंद करा देंगे। रविवार को बिजली संकट को लेकर उन्होंने पदाधिकारियों से बातचीत में अपनी नाराजगी जताई। विधायक ने दावा किया है कि उनके क्षेत्र में सिर्फ तीन मेगावाट बिजली ही मिल रही है। उन्होंने सवाल उठाया है कि जब उनके पड़ोसी जिलों में ठीक ठाक आपूर्ति हो रही है तो उनके क्षेत्र को बिजली से क्यों वंचित किया जा रहा है। Ranchi में सांसद संजय हर रविवार को करेंगे चाय पर चर्चा। सांसद संजय सेठ समाज हित में तरह तरह के प्रयोग करते रहे हैं। अब उन्होंने एक नया प्रोग्राम रविवार से शुरू किया है जो कि चाय पर चर्चा है। बता दें, इस बार मोराबादी में शहीद संकल्प वाटिका व दादा दादी पार्क में उन्होंने चाय पर चर्चा की और लोगों के मन की बात सुनी। उद्देश्य यही है कि नागरिकों की समस्याओं से सीधे रूबरू हो सके और समाधान निकाल सके। सांसद सेठ ने Ranchi में बेहतर कानून व्यवस्था, बेहतर नागरिक सुविधाएँ मुहैया कराना, बिजली सहित अन्य मुद्दे जो अपनी Ranchi को एक बेहतर शहर बना सके, उन पर सभी नागरिकों से चर्चा की, उनकी बातों को सुना। एक करोड़ के इनामी नक्सली मिसिर बेसरा और अनल को पकड़ने के लिए 400 जवान टोटो जंगल में घुसे। पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत कोल्हान रिजर्व वन क्षेत्र में भ्रमणशील एक करोड़ के इनामी पुलिस ब्यूरो सदस्य मिसिर बेसरा उर्फ भास्कर व एक करोड़ रुपए के इनामी केंद्रीय कमेटी सदस्य पतिराम मांझी उर्फ अनल, पंद्रह लाख रुपए के इनामी मेहनत उर्फ मोछू समेत अन्य नक्सलियों को पकड़ने के लिए 400 से अधिक जवान जंगल में अभियान चला रहे हैं। कोल्हान व पोडाहाट इलाके के ट्राई जंक्शन को अपना निशाना बनाते हुए cobra 203, 209 battalion, Jharkhand Jaguar, Chaibasa police, CRPF की 60, एक सौ चौहत्तर व एक सौ संतानवे बटालियन के जवानों की संयुक्त टीम छापेमारी अभियान चला रही है। Jharkhand में सड़सठ प्रतिशत बच्चे एनीमिया के शिकार। धनबाद समेत पूरे राज्य में एक से लेकर सात सितंबर तक पोषण सप्ताह मनाया जा रहा है। इसे लेकर जिला स्तर के अलावा प्रखंड स्तर पर भी कई कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इन सब के बीच राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वे 2019-21 के आंकड़े चौंकाने वाले हैं। इस सर्वे के अनुसार पिछले पाँच सालों में जिले में किशोरियों में एनीमिया के आठ प्रतिशत मामले बढ़ गए। यही नहीं, पंद्रह से उनचास वर्ष की महिलाओं में भी एनीमिया के मामले में बढ़ोतरी हुई है। बता दें, वर्ष 2019 से इक्कीस के सर्वे के अनुसार जिले में तिरसठ पॉइंट आठ प्रतिशत महिलाएँ एनीमिया के शिकार हैं। वहीं पंद्रह से सोलह में यह आंकड़ा इकसठ पॉइंट सात प्रतिशत था।
छुट्टियों में मंगेतर से मिलने आए सेना के जवान ने नहाती छात्राओं का बनाया वीडियो। सिमडेगा शहर में किराए के मकान में रह रही कॉलेज की छात्राओं का अश्लील वीडियो बनाने का एक मामला सामने आया है। छात्राओं ने सेना के जवान रजत कुल्लू पर वीडियो बनाने का आरोप लगाते हुए महिला थाना में शिकायत की है, लेकिन शिकायत मिलने के दो दिन बाद भी पुलिस ने सक्रियता नहीं दिखाई। शिकायत में दो छात्राओं ने बताया है कि घटना विगत 9 दिसंबर की है। दोनों छात्राएं बाथरूम में स्नान कर रही थी। उनकी नज़र बाथरूम से सटे घर की दीवार पर रिकॉर्डिंग मोड में रखे मोबाइल पर पड़ी, जिसे देख छात्राएं घबरा गई। पूजा सिंघल की जमानत पर सुप्रीम कोर्ट ने ईडी को जारी किया नोटिस। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपी निलंबित आईएएस पूजा सिंघल को साल 2022 जेल में ही रहकर काटना पड़ेगा। इतना ही नहीं, नए साल का जश्न भी उन्हें जेल में ही मनाना पड़ेगा। उनकी जमानत याचिका पर सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। जमानत याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने ईडी को नोटिस जारी किया है। दो जनवरी को अब मामले में अगली सुनवाई होगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो कर रहे विभागीय समीक्षा। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की अध्यक्षता में समीक्षा बैठक आयोजित की गई है। इस बैठक में पोषाहार योजना, स्कूल के इंफ्रास्ट्रक्चर की स्थिति, मॉडल स्कूल के कामकाज की समीक्षा की जा रही है। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की अध्यक्षता में विभागीय बैठक आयोजित की गई। यह बैठक मंत्री के सरकारी आवास पर आयोजित की गई है। इसमें शिक्षा विभाग के सचिव के रवि कुमार, राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमार पासी सहित अन्य आला अधिकारी उपस्थित है। बताया जा रहा है कि समीक्षा बैठक में पोषाहार योजना, स्कूलों के इंफ्रास्ट्रक्चर की स्थिति, मॉडल स्कूल के कामकाज की समीक्षा की जा रही है। खतियानी जोहार यात्रा पर मेयर आशा ने साधा निशाना। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की खतियानी जोहार यात्रा को लेकर रांची नगर निगम की मेयर आशा लकड़ा ने निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री किस खुशी में खतियानी जोहार यात्रा निकाल रहे हैं। राज्य के आदिवासियों और मूलवासियों को सिर्फ दिग्भ्रमित किया जा रहा है। मेयर ने कहा है कि क्या झारखंड में उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान लागू हो गया, क्या नियोजन नियमावली लागू हो गया। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री झारखंडियों को बेवकूफ़ मत बनाइए। एक ओर जनजातीय भाषा को अहमियत दे रहे हैं, वहीं दूसरी ओर गढ़वा में भोजपुरी कलाकारों को बुलाकर लोगों का दिल बहला रहे हैं। गढ़वा के लोगों ने खतियानी जोहार यात्रा का जवाब अच्छे से दे दिया है। ईपीएफ से जोड़े जाएंगे इकसठ हजार पारा शिक्षक। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने सोमवार को अपने आवासीय कार्यालय में विभाग के वरीय अधिकारियों के साथ बैठक की। इसमें कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। झारखंड के इकसठ हजार पारा शिक्षकों को ईपीएफ से जोड़ने की घोषणा की गई। बताया गया है कि इसमें छः फीसदी हिस्सा पारा शिक्षकों के मानदेय से लिया जाएगा, वहीं राज्य सरकार छः फीसदी का योगदान देगी। ये योजना एक जनवरी 2023 से लागू कर दी जाएगी। वहीं शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने ईपीएफ योजना से जुड़े फाइल को मंजूरी दी। इसके लिए शिक्षा मंत्री के निर्देश पर तीन हजार पारा शिक्षकों की वेतन संबंधी विसंगति भी दूर की गई।
धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.